नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम शुरू में देखेंगे 80G के अंदर हमें डोनेशन का deduction income tax में कितना मिलता है। मतलब सीधे तौर पर अगर हम किसी संस्था को अगर हम डोनेशन देते हैं तो हमें इनकम टैक्स में कितनी छूट मिलती है। ओके, तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको समझने के लिए यहाँ पे लिखा है कि एक पर्सन है यहाँ पे, बिजनेसमैन या फिर सैलरीड पर्सन, जो भी आप समझ सकते हैं, और यहाँ पे ये संस्था है। ठीक है, ये बंदा इस संस्था को डोनेशन देता है तो इसकी इसको कितनी छूट मिलेगी, इसके लिए कुछ कंडीशंस है, इसके लिए कुछ नियम है। पहली कंडीशन ये है कि ये 2000 से ज़्यादा कैश में नहीं देना चाहिए। अगर ये बंदा चाहता है कि मैं इस संस्था को 2000 रुपये से ज़्यादा डोनेशन दे दूं तो इसको चेक से ही या फिर ऑनलाइन मोड से ही इसको डोनेशन देना है, मतलब कैश में नहीं डोनेशन दे सकता, ऑनलाइन मोड से डोनेशन दे सकता है। दूसरी कंडीशन ये है कि चैरिटेबल पर्पज़ के लिए इसने डोनेशन दिया हुआ होना चाहिए। अगर वो रिलीजियस पर्पज़ के लिए डोनेशन देता है तो उसको डिडक्शन नहीं मिलेगा। तीसरी कंडीशन डिपेंड करती है कि ये जो डोनेशन दे रहा है किसी भी संस्था को या फिर किसी भी इंस्टीट्यूशन को, वो किसको दे रहा है, इसके ऊपर डिडक्शन डिपेंड है कि इसको कितनी डिडक्शन मिलेगी। फॉर एग्जांपल, ये बंदा अगर सामने वाले को एक लाख रुपए का डोनेशन देता है तो उसकी इसको एक लाख की छूट मिलेगी या पचास हज़ार की मिलेगी या फिर उसको कुछ लिमिट है। ये डिपेंड करता है कि ये किसको डोनेशन दे रहा है। इसको समझने के लिए मैंने आपको समझने के लिए मैंने फोर कैटेगरीज बनाई है। कितनी कैटेगरीज बनाई है? फोर कैटेगरीज। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे फोर कैटेगरीज कैसे है। देखिए यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे लिखा है ए वन। पहली कैटेगरी क्या है? ए वन। इसके अंदर हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगा, वो भी विदाउट लिमिट, मतलब जितना आप डोनेशन दोगे उतना पूरा आपको डिडक्शन मिलेगा, Deduction Without Limit. यह क्या है कैटेगरी? ए वन कैटेगरी है। दूसरी एक कैटेगरी रहती है ए टू, उसमें फिफ्टी परसेंट का डिडक्शन मिलता है, वो भी विदाउट लिमिट, मतलब जितना चाहे डोनेशन दे दो उसका फिफ्टी परसेंट आपको डिडक्शन मिलेगा। मतलब आपने पाँच लाख दे दिया तो ढाई लाख का डिडक्शन मिलेगा, आपने एक लाख दे दिया तो आपको पचास हज़ार का डिडक्शन मिलेगा विदाउट एनी लिमिट। ओके, तीसरा है B one category. B one category में हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलता है, लेकिन विथ लिमिट के साथ, डिडक्शन विथ लिमिट के साथ आपको छूट मिलती है। और बी टू कैटेगरी है फोर्थ कैटेगरी, उसमें आपको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट डिडक्शन मिलता है विथ लिमिट। ठीक है, डिडक्शन कैसा मिलता है? विथ लिमिट मिलता है। तो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आता है कि सर ये लिमिट क्या है, कैसे लिमिट निकालेंगे कि हमें किस लिमिट तक हमें छूट मिल सकती है। तो उसका कैलकुलेशन करने का तरीका मैंने नीचे दे दिया है यहाँ पे, और एग्जाम्पल भी दे दिया है। पहले आपको ब्रीफ में बताता हूँ कि ये कैलकुलेट कैसे करते हैं, और उसके बाजू में मैंने एग्जाम्पल भी दिया है। एग्जाम्पल को अगर आप ठीक तरह से समझेंगे तो आपको भी समझ में आएगा कि आप अगर किसी संस्था को डोनेशन देते हैं तो आपको कितनी छूट मिलेगी, और संस्था को भी पता चलेगा कि आपको अगर किसी ने डोनेशन दिया है आपकी संस्था को तो सामने वाले को कितना डोनेशन मिलेगा।
अब ये जो कैटेगरी मैंने लिखी है ना, ये कौन सी कैटेगरी में कौन सी संस्था आती है वो उसकी लिस्ट मैंने नीचे दे दी है। मैंने एक झलक आपको दिखाता हूँ, बाकी आप डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं। देखिए ये है ए वन कैटेगरी, ठीक है, ये क्या है, ए वन कैटेगरी है। मतलब ये जो नाम लिखे हैं ना, National Children Fund, Prime Minister's National Relief Fund, ये सारी बहुत सारी फंड गवर्नमेंट की अप्रूव्ड फंड है। इनको अगर आप डोनेशन देते हैं ना विदाउट लिमिट, जितना देते हैं उतना deduction मिलता है आपको हंड्रेड परसेंट, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पे ये पूरा जितना दिख रहा है आपको, ये पूरा हंड्रेड परसेंट Deduction मिलेगा आपको। और ये मोदी साहब ने ये न्यू निकाला है, ये National Fund for Control of Drug Abuse, Swachh Bharat Kosh, एक क्लीन गंगा फंड, इनको भी अगर देते हैं आप तो आपको पूरा हंड्रेड परसेंट Deduction मिलेगा Without लिमिट। दूसरी कैटेगरी जो मैंने आपको बताई थी ए टू कैटेगरी, ठीक है, कौन सी कैटेगरी है, A two. A two category में भी आपको Without लिमिट Deduction मिलेगा, लेकिन यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन है फिफ्टी परसेंट की, फिफ्टी परसेंट Deduction मिलेगा आपको यहाँ पे, हंड्रेड परसेंट नहीं। जितना भी डोनेशन दोगे उसका फिफ्टी परसेंट। किसको डोनेशन देना है, यहाँ पे जो नाम लिखे हैं ना, इसी संस्था को देंगे तो मिलेगा। आप किसी को भी देंगे और बोलेंगे नहीं मुझे फिफ्टी परसेंट चाहिए तो नहीं मिलेगा भाई। जो मैंने यहाँ पे दिखाया ना आपको इन संस्था के नाम, इनको देंगे ही तो ही फिफ्टी परसेंट मिलेगा Without लिमिट, ठीक है। तीसरा है बी वन कैटेगरी, जो मैंने ऊपर बताया था आपको, B one category. B one category में हंड्रेड परसेंट Deduction मिलता है, लेकिन विथ लिमिट मिलता है, ठीक है। लिमिट क्या है वो हम अभी कैलकुलेट करेंगे कि लिमिट कैसे कैलकुलेट करते हैं, लेकिन फिलहाल जान लीजिए कि इन लोगों को, ये जो यहाँ पे लिखा है ना, इनको अगर आप डोनेशन देते हैं तो हंड्रेड परसेंट Deduction मिलेगा विथ लिमिट के साथ। कौन कौन से है आप पढ़ लिखिए, ठीक है। और चौथी कैटेगरी है आखिरी कैटेगरी, जिसे हम बी टू बोलेंगे। हम बी टू कैटेगरी में भी फिफ्टी परसेंट Deduction मिलता है विथ लिमिट के साथ, विथ लिमिट, यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन है। तो नॉर्मल जो अपने बाजू में रहती हैं संस्था जिनके पास ट्वेल्व 80G का रजिस्ट्रेशन रहता है, उन संस्था को अगर आप डोनेशन देते हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट Deduction मिलेगा। और वो संस्था है इस कैटेगरी में आती है बी टू में। देखिए यहाँ पे लिखा है to approved charitable institution which satisfy the condition of eighty G five, मतलब जिस भी संस्था के पास 80G का रजिस्ट्रेशन है उसको अगर आप डोनेशन देते हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट का Deduction मिलेगा विथ लिमिट, ओके। और बाकी चीज़ें यहाँ पर लिखी है इन नीचे, इन सारी संस्था को अगर आप किसी को भी डोनेशन देते हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट का Deduction मिलेगा। अभी मैंने यही बातें चार बार बताई आपको, आप भी बोर हो गए होंगे, मैं बाद में बार बार वही दोहराऊंगा नहीं। अब ये लिमिट कैसे कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग कॉल करके पूछते हैं कि सर मुझे एक बंदा देने को रेडी है एक लाख रुपए, तो उसको कितनी छूट मिलेगी। अरे भाई मैं कैसे बताऊंगा फ़ोन पे, उसका कैलकुलेशन रहता है, कैलकुलेशन करूँ दिमाग में और फिर आपको बताऊँ फ़ोन पर ही, वो भी फ्री में।
ठीक है, तो देखिए यहाँ पे कैलकुलेट का तरीका है। यहाँ पे क्या लिखा है मैंने कि gross total income, gross total income मतलब क्या है कि उसने पिछले साल में जो भी कमाया है उसका ग्रॉस टोटल करना है आपको। ठीक है, आपको मतलब आगा आप अगर चाहते हैं किसी संस्था को डोनेशन दे और आपको कैलकुलेट करना है कि आपको कितना छूट मिलेगी, वो तरीका मैं बता रहा हूँ आपको, पाँच मिनट लगेंगे, आप कीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे लिखा है, देखिए मैंने ग्रॉस टोटल इनकम, यहाँ पे एक एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि भाई आपकी ग्रॉस टोटल इनकम पूरे साल में दस लाख रुपए है और यहाँ पे उसमें से माइनस करना है दो चीज़ें, क्या करना है, माइनस करना है, माइनस मतलब माइनस, ओके, लेस करना है, क्या करना है भाई, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। अगर आपने कुछ घर बेचा है, ज्वेलरी बेची है, शेयर्स बेचे हैं और आप उसमें से आपको कुछ गेन हुआ है तो वो माइनस करना है। अभी फ़िलहाल इस एग्जांपल में मैंने दिखाया है कि आपने कुछ नहीं बेचा और आपको जीरो है पूरा। ओके, और आखिर में डिडक्शंस, जो भी डिडक्शंस लेते हैं आप इनकम टैक्स में, एक्सेप्ट 80G का डिडक्शन छोड़ छोड़ के बाकी जो भी डिडक्शन है वो आपको यहाँ पे माइनस करने हैं। 80C से लेकर 80U तक अगर आप कोई डिडक्शन लेते हैं तो जैसे एलआईसी का प्रीमियम है, हेल्थ इंश्योरेंस है, बच्चों की ट्यूशन फीस है, पीपीएफ का इंटरेस्ट है, या फिर आपने ये फिक्स्ड एफडी की है पाँच साल से ज़्यादा, मतलब जो भी डिडक्शंस है अगर आप कुछ क्लेम करते हैं तो आपको यहाँ पे लिखना है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे एक लाख लिखा है एग्जाम्पल के लिए। तो सोचिए आपको दस लाख रुपए मिलते हैं, उस लाख उसमें से एक लाख माइनस किया तो आपकी नेट इनकम कितनी हो गई, टैक्सेबल इनकम भाई नाइन लाख हो गई। अभी नाइन लाख के ऊपर आपको जो लिमिट निकालनी है ना, इसका टेन परसेंट में लिमिट है, ten percent of adjusted GTI, ten percent of adjusted gross total income. मतलब यहाँ पे जो भी इनकम आएगी ना, आप ये कैलकुलेट करने के बाद इसका टेन परसेंट लेना है आपको। एग्जाम्पल मानो नाइन लाख की जगह आठ लाख था तो आठ लाख का टेन परसेंट कितना होता है, एट्टी थाउजेंड, तो एट्टी थाउजेंड की लिमिट है। अभी यहाँ पे नाइन लाख है तो कितनी लिमिट है आपको, नाइन्टी थाउजेंड, मतलब उसको जो छूट मिलेगी वो नाइन्टी थाउजेंड तक मिलेगी, नाइन लाख तक नहीं, नाइन्टी थाउजेंड। ये कैसे निकाला हमने, नाइन लाख का टेन परसेंट ले लिया हमने। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल मानो मैंने किसी संस्था को पचास हज़ार का डोनेशन दे दिया तो मुझे डिडक्शन कितना मिलता है, डिपेंड करेगा कि मैंने किसको डोनेशन दे दिया है, जो मैंने कैटेगरी बताई है ना, इसके ऊपर डिपेंड करता है कि मैंने किसको डोनेशन दे दिया है। आप देख लीजिए, अगर आपने इस कैटेगरी वाले उनको दे दिया है तो आपको विदाउट लिमिट है। ये जो हम कैलकुलेट किए हैं ना, ये लिमिट, ये बी वन और बी टू के लिए है। अगर इस कैटेगरी वाले संस्था को अगर आपने डोनेशन दे दिया है तो ही ये सारा कैलकुलेशन करना है नीचे, नहीं तो ऊपर वालों के लिए तो कुछ भी कैलकुलेशन नहीं है क्योंकि विदाउट लिमिट वाला है वो तो।
समझ में आ रहा है मैं क्या कर रहा हूँ? नहीं समझ में आ रहा है तो वीडियो दो बार देखिए, तीन बार देखिए, चार बार देखिए, फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो छोड़ दीजिए। ओके, तो अगर आपने नीचे ये दो कैटेगरी वालों को डोनेशन दिया है किसी भी में से, तो ही आपको ये सारा कैलकुलेट करना है, नहीं तो नहीं करना है। तो फॉर एग्जांपल मानो आपने ये किसी ये इनमें से दो कैटेगरी वालों को आपने डोनेशन दे दिया है और यहाँ पे फ़िलहाल मानेंगे कि आपने ऊपर वालों को दे दिया है हंड्रेड परसेंट वाले को, तो जितना डोनेशन दिया वो एग्जाम्प्ट है या फिर इन नाइन्टी थाउजेंड, उसमें से जो कम है वो आपको डिडक्शन मिल जाएगा। जैसे एग्जांपल बताता हूँ मैं आपको, आप कंफ्यूज हुए होंगे कि सारा कैलकुलेशन करने के बाद हमारा आंसर कितना आया नाइन्टी थाउजेंड, और हमने डोनेशन दे दिया मानो एट्टी थाउजेंड किसी को डोनेशन दे दिया था, और हमने किसको दे दिया था डोनेशन, ये बी वन कैटेगरी वालों को। अभी बी वन कैटेगरी में कितना है, हंड्रेड परसेंट है, तो जितना दोगे उतना डिडक्शन छूट मिलेगी, लेकिन लिमिट तक, लिमिट कितने है हमारे नाइन्टी थाउजेंड, और मैंने किसी को एट्टी थाउजेंड का डिडक्शन डोनेशन दिया था तो मुझे एट्टी थाउजेंड का छूट मिल जाएगी, एट्टी थाउजेंड की। मानो मैंने लाख रुपए डोनेशन दे दिया तो, तो मुझे लाख का नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि यहाँ पे लिमिट कितनी है नाइन्टी थाउजेंड की, तो मुझे नाइन्टी थाउजेंड का छूट मिलेगा। ठीक है, अब ये देखेंगे बी टू कैटेगरी का। बी टू कैटेगरी मतलब जो नॉर्मल हम संस्था को देते हैं ना, जिनके पास ट्वेल्व 80G का रजिस्ट्रेशन रहता है। आप भी सुनिए, आप बहुत बार आप संस्था वाले मुझे पूछते हैं कि सर कोई बंदा हमारे संस्था को डोनेशन देता है तो कितनी छूट मिलेगी उसको, तो आप देख लीजिए, बार बार मत पूछिए। यहाँ पर देखिए, अब देखिए कि जैसे मैं हूँ, मैं आपके संस्था को पचास हज़ार रुपये का डोनेशन दे दिया, तो मुझे यहाँ पे कितना लिखा है मैंने, फिफ्टी परसेंट मिलेगा। फिफ्टी परसेंट मतलब पचास हज़ार का फिफ्टी परसेंट कितना होता है, पच्चीस हज़ार। तो पच्चीस या नाइन्टी, इसमें से कम कौन सा है, पच्चीस, तो मुझे पच्चीस हज़ार का डिडक्शन मिलेगा। फॉर एग्जांपल मैंने मानो आपके संस्था को दो लाख का डोनेशन दे दिया, कितना, दो लाख का, उसमें से मुझे कितना मिलेगा, फिफ्टी परसेंट। फिफ्टी परसेंट कितना होता है, एक लाख, लेकिन लिमिट कितनी है, नाइन्टी थाउजेंड, तो मुझे नाइन्टी थाउजेंड मिलेगा, एक लाख का डिडक्शन नहीं मिलेगा। ठीक है, तो मुझे लगता है आपको समझ में आया, नहीं आया तो जैसे और किसी लोगों का वीडियो देखिए जिसने आसान भाषा में समझाया है, समझ में आ जाएगा, उतना भी कोई कॉम्प्लेक्स नहीं है। ओके, तो ये लिस्ट याद रखिए, नहीं याद आती तो छोड़ दीजिए, बाकी आपकी मर्ज़ी। मुझे लगता है आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।